महाराष्ट्र राज्य के श्रमिकों को रोजगार देकर आर्थिक रूप से मजबूत बनाने के उद्देश्य से बांधकाम कामगार योजना महाराष्ट्र सरकार द्वारा बनाई गई थी। इस योजना के तहत महाराष्ट्र के निर्माणकारी श्रमिकों के लिए अनेक योजनाएं बनाई गई थी, जिसका लाभ अब इन बांधकाम मजदूरों को नहीं मिल पा रहा है।
महाराष्ट्र सरकार की महाराष्ट्र सरकार की कामगार विभाग की एक कामगार कल्याणकारी महामंडल बना है। ये मंडल जब कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की सत्ता थी तभी ये मंडल बना गया। तभी अभी जो हमारे में नेता नहीं रहे, अभी जो हमारे में मंत्री नहीं रहे, तभी जो राजेश टोपे जी थे और अपना हसन मुशरिफ जी थे, इनको वो विभाग सौंपा गया था सम्माननीय शरद पवार साहब के नेतृत्व में। तभी ये कामगार कल्याणकारी मंडल बना था और ये मंडल के माध्यम से बाईस योजनाएं हमारे कामगार उनके परिवारों के लिए है, हमारी महाराष्ट्र की जनता के लिए है, हमारे यहाँ की गरीब जनता के लिए है। और ये योजनाओं की जो अमल बजावनी है ये यहाँ पे सरकार नहीं कर रही है। और चोरी छुपे इनको सुरक्षा किट मिलती है, इनको संसार किट मिलती है, इनको घरकुल मिलता है, इनको यहाँ पे आप देखेंगे ये लड़की आई है, इनको यहाँ पे शिष्यवृत्ति मिलती है। ये सभी चीज़ों से वंचित रखने का काम ये नागपुर के भारतीय जनता पार्टी के नेता जानबूझ के कर रहे हैं। आप देखेंगे तो हमारे पिताजी अनिल देशमुख ने तीन तीन बार लेटर दिए कि इसका कैंप लो, उसका कैंप नहीं लिया। हमारे कांग्रेस के जो नेता लोग हैं, कांग्रेस के पार्टी के जो आमदार है, उन लोगों ने लेटर दिया, उनके ऊपर कैंप नहीं रखेंगे। लेकिन इनके भारतीय जनता पार्टी के नागपुर शहर के, अब मैं उनका नाम लेके उनका बड़ा करना नहीं चाहूँगा, लेकिन उनके लोगों के माध्यम से चोरी छुपे ये यहाँ पे बांधकाम कामगार का किसी को किट दे रहे हैं, किसी को साइकिल दे रहे हैं, किसी को भांडे दे रहे हैं। देने में हरकत नहीं है, हमारे लोगों से कोई विरोध नहीं है, उनको भी लाभ पहुँचे, लेकिन ये लाभ सबके हक का है, ये लाभ सभी लोगों के हक का है, कामगार के परिवार के हक का है, उनको वो पहुंचना चाहिए। इसीलिए हम कोर्ट में गए हैं, कोर्ट में कल हमारी तारीख है और इसके लिए आज हम यहाँ पे आंदोलन पे बैठे हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा, आने वाले दो दिनों दो महीने में इनकी सरकार तो जाने वाली है और पूरे महाराष्ट्र में पूरे महाराष्ट्र में नागपुर जिले में जिन जिन का हक बनता है उन सभी लोगों का उनका हक हम दिला के रहेंगे। ये हमारी ताकत है। चोरी छुपे हो रही है, एक कार्यालय से चिट्ठी लाई जाती है, वो चिट्ठी जाके कार्यालय में दी जाती है। मैं इनके बांधकाम कामगार के जो उपायुक्त है, इनके जो अधिकारी है, इनसे बार बार संपर्क में हूँ, बार बार पत्र व्यवहार कर रहा हूँ। और जो ये साहित्य दे रहे हैं चोरी छुपे चोरी छुपे सिर्फ अपने मतदार संघ के कुछ लोगों को देने का काम चालू है। अगर से इसकी पहल अगर इसकी पहल अगर हमारी मेहनत कोई दूसरा हमारा पदाधिकारी करता है, कार्यकर्ता करता है, कार्यकर्ता का एक काम है कि जो योजना है उसके अमल बजावनी की जाए। कार्यकर्ता पदाधिकारी का जो काम है, जो सरकारी योजना है वो आखिरी आदमी तक के ले जाए। अगर वो आखिरी आदमी तक के ले जा रहा है, उनको पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, उसमें भी अगर ये छोटी बुद्धि वाले भारतीय जनता पार्टी के नेता, कटकारस्थान वाले छोटी बुद्धि के नेता, जिनको एक महीने में दो महीने में यह महाराष्ट्र की जनता तड़ीपार करने वाली है, इनको जो तड़ीपार करने वाले ऐसे जा, जानबूझ के लोग उन्हीं के लोगों के माध्यम से शिविर ले रहे हैं और सर्वसाधारण लोगों को न्याय नहीं दे पा रहे।
बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। अरे कुंडे पाटील साहब आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। राष्ट्रवादी कांग्रेस पक्षाचा राष्ट्र।
ऐसे में आज राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ने शहर के संविधान चौक पर प्रदर्शन कर महाराष्ट्र सरकार की कार्यप्रणाली पर विरोध जताया। महान्यूज सेवन के लिए कैमरा पर्सन राजेश जंगीटवार के साथ पारस बैसवारे, नागपुर।